नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC ZONE में। SSC ZON एक ऐसा चैनल जो कि टोटली डेडिकेटेड है SSC बेस्ड शॉप्स के स्टडी मटेरियल को प्रोवाइड करने में। और पिछले वीडियो में हमने चर्चा की थी महत्वपूर्ण ट्रिक्स में सिक्खों के दस गुरुओं के क्रम की सबसे सरलतम ट्रिक। पिछले वीडियो में हमने सीखा था जो सिक्खों के दस गुरु है जिनसे सवाल बनते हैं SSC में, उनको सरलतम रूप से क्रमबद्ध तरीके से कैसे याद करेंगे। और आज का वीडियो भी रिलेटेड है सिक्खों के गुरु से। इस वीडियो में हम जानेंगे ट्रिक जिसमें हम बात करेंगे सिक्खों के गुरुओं के द्वारा जो महत्वपूर्ण कार्य किए गए और जिनसे रिलेटेड सवाल एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, उनकी जानकारी हम इस वीडियो में हासिल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। और जो कि महत्वपूर्ण है सिक्खों के गुरुओं के द्वारा किए गए कार्य, तो उनकी ट्रिक को हम बहुत ही आसान बनाने के लिए पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ेंगे। तीन ट्रिकें हैं टोटल वीडियो में और तीनों महत्वपूर्ण है, महत्वपूर्ण और बहुत ही सरल है। तो आइए शुरू करते हैं। और पहली जो ट्रिक है, ट्रिक वन है, नानक की स्थापना से अंगद ने लिपि सीखी। ट्रिक क्या है? नानक की स्थापना से अंगद ने लिपि सीखी। अब इसको कोरिलेट करेंगे। इस ट्रिक में गुरु नानक जी जिन्होंने सिख धर्म की स्थापना की थी, तो नानक का जो प्रयोग किया गया है वो किया गया है गुरु नानक जी के लिए। और स्थापना का अर्थ यहाँ पर यह है कि गुरु नानक जी के द्वारा सिख धर्म की स्थापना की गई। अंगद ने लिपि सीखी, इसको कोरिलेट करेंगे तो अंगद का जो प्रयोग हुआ है वो गुरु अंगद जी के लिए किया गया है। और लिपि का प्रयोग यहाँ पर गुरुमुखी लिपि की जो शुरुआत की गई थी उनके द्वारा, गुरु अंगद जी के द्वारा, उसके लिए किया गया है। तो ट्रिक क्या है? नानक की स्थापना से अंगद ने लिपि सीखी। अब बात करते हैं ट्रिक टू की। दूसरी ट्रिक क्या है? ट्रिक टू है हमारी रामदास ने, जो रामदास के अमृतसर में, ट्रिक क्या है? रामदास के अमृतसर में अर्जुन के साथ आदि ग्रंथ और मंदिर बनाए। ट्रिक एक बार फिर से महत्वपूर्ण है। रामदास के अमृतसर में अर्जुन के साथ आदि ग्रंथ और मंदिर बनाए। कोरिलेट करेंगे। रामदास का प्रयोग यहाँ पर गुरु रामदास जी के लिए किया गया है। रामदास के अमृतसर, तो यहाँ पर जो अमृतसर का प्रयोग है इसका अर्थ यह है कि अमृतसर की जो स्थापना की गई थी वह गुरु रामदास जी के द्वारा की गई थी। आगे मे वर्ड साइलेंट है। अर्जुन के साथ, यह महत्वपूर्ण है, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा समझना है। अर्जुन के साथ आदि ग्रंथ और मंदिर, तो ये ये दोनों चीजें किसके साथ हो रही हैं? अर्जुन के साथ आदि ग्रंथ और मंदिर। तो अर्जुन के द्वारा क्या क्या कार्य कराया गया जो गुरु अर्जुन देव के द्वारा?
उसमें कराए गए आदि ग्रंथ का संकलन और मंदिर, मंदिर कौन सा? स्वर्ण मंदिर का निर्माण। तो इसमें गुरु अर्जुन के द्वारा जो महत्वपूर्ण कार्य हुए, आदि ग्रंथ का संकलन और स्वर्ण मंदिर का निर्माण। अब बात करते हैं ट्रिक थ्री, जो कि लास्ट ट्रिक है। तो तीसरी ट्रिक है हर गोविंद के अकाल से। ट्रिक क्या है? हर गोविंद के अकाल से गुरु गोविंद खालसा हो गए। ट्रिक है हर गोविंद के अकाल से गुरु गोविंद खालसा हो गए। इसको कोरिलेट करेंगे तो हर गोविंद का प्रयोग हर गोविंद जी के लिए, गुरु हरगोविंद जी के लिए किया गया है। और के अकाल से, अकाल का जो तात्पर्य है वो यहाँ पर अकाल तख्त की स्थापना से है। तो गुरु हरगोविंद जी के द्वारा अकाल तख्त की स्थापना की गई। और अगला जो वर्ड है गुरु गोविंद खालसा हो गए। तो यहाँ गुरु गोविंद का प्रयोग गुरु गोविंद जी के लिए किया गया है, guru gobind singh जी। और खालसा हो गए का अर्थ है खालसा पंथ की स्थापना। तो खालसा पंथ की स्थापना की गई थी guru gobind singh जी के द्वारा। तो इन तीन महत्वपूर्ण ट्रिकों से trick one, trick one, trick two and trick three, इन दोनों जो जो हमारी तीन ट्रिकें हैं इनके द्वारा हमने क्या जो गुरु थे सिखों के उनके द्वारा जो महत्वपूर्ण कार्य किए गए उनको यहाँ पर याद करना सीखा। पिछले वीडियो में हमने चर्चा की थी गुरुओं के दसों नाम के क्रमबद्ध तरीके, और पिछले वीडियो अगर आपने मिस किए हैं तो लिंक आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए SSC से related A to Z information पाने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारे जितने भी वीडियोज आपको जितने भी यहाँ से अपलोड होंगे आपको वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो, आप उनका लाभ उठा सकें। Thanks for watching, thank you.